आपको बहुत खुबसर डिजाइन बताने वाले हैं कुरिश्य का तो देखिए सबसे पहले हमने छे चैन बुननी है एक दो तीन चार पार छे चैन बुनेंगे और एक रिंग बनाएंगे फ्रांट्स पहले इस तारा से फिर एक दो तीन चार चार चैन बुनेंगे एक बल लेंगे फिर इस रिंग के अंदर फ्रांट्स हमने डबल कूरशे से बनना है फिर एक चैन बुनेंगे फिर इस रिंग के के दबल को रशे से बनाएंगे , अपिर ₹ चैन टॉ result मैं ने चार लाम हम पूरा गोल बनाना तो हमाइसे में 12 टाइंगे हमारी फीर्स रों कमप्लीट हो जाएगी तो हमेंसे बunn कर बतातें के सेकंड रो में हमें क्या करना है अब हमने सेकंड रो बुननी है तो देखे इस जाली से बुनेंगे आप फिर आपने क्या करना है यहां आपने इसके अंदर तीन चैन बुननी है यह देखे एक दो तीन तीन चैन बुनेंगे फिर इसी जाली में एक बल लेंगे दुबारा से हम ने डबल को रशे से बुनना है, फिर एक चैन बुनेंगे, फिर देखे एक बरली के सेकंड वाली जाली में आपने डबल को रशे से दो बार बुनना है, फिर देखे एक बरली, एक चैन बुनेंगे, फिर इस वाली जाली में दो बार बुनेंगे, फिर आपने एक चैन बुनन और इस वाली जाली में डबल कुरजय से दो बार बुनना है तो देखिए इस तरह से हमने इस सेकंड रो को बुनना है देखिए दो बार बुना फिर एक हमने चैन बुनी फिर दो बार बुना फिर एक चैन बुनी इस तरह से हम इस सेकंड राउं को कम्प्लीट करके थर्ड रो यहाँ पर हम इस तरह से इस को जॉइंट कर देंगे इस तरह से फिर आपने क्या करना है देखे हाँसिर इस को इस तरह से करना हैं अब आपने देखे 1 2 3 3 चैन बुननी एक बल लेना है और इस वाले जाली में आपने एक और दो यानि कि देखी यह तीन हो गए एक दो तीन फिर आपने क्या करने है फ्रंट्स एक चैन बुननी है और यह देखिए यहाँ सैकंड जाली में आपने एक दो तीन एक चैन फिर इसमें भी देखिए तीन बार बुनने ंगे डबल कुरशय से एक दो और ये तीन तो देखे फ्रण हर जाली में हमने देखिए डबल कुरशय से तीन तीन बार बुनना है देखिए एक, दो, तीन मेने बना लिए हैं अब यहां बनाएंगे चार, पांच, छैस, साथ, तार्ट, नो जितने बना लिएंगे जितने हमारे हैं ट्वैल टाइम बना जाएगा तो इसको हम कम्प्लीट करके आपको बताते हैं कि फोर रो में हमें क्या करना है देखिए फ्रेंट इस तरह से देखिए मैंने थर्ड रो भी देखिए कम्प्लीट कर लिए देखिए एक, दो, तीम, चार, पाँ, चार, साथ, आर्ट, नो, तस, ग्यारा, बारा यानि ट्वैल टाइम यह हमने बुन लिया है और अब देखिए एक चैन बुनने के बाद आपने यहां से इसे इस तरह से जॉइंट करना है तो हमारा थर्ड रौन भी कम्प्लीट हो गया है इस तरह से थीके थर्ड रो भी देखिए कम्प्लीट हो गई अब फोर रो बुनेंगे तो देखिए फोर रो हम ग्रीन कलर से बुनेंगे आप अपनी पसंद का कोई भी कलर यूज़ कर सकती है और देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बुनेंगे और देखिए सेकंड में यहाँ यहाँ हमने सिंगल को रशय से बुनना है इस तरह फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बुनेंगे फिर यहाँ बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 5 के बाद दिखेंगे, यह एक छोड़ देंगे, यह तीन है न, फरंट दीखिये, एक, दो, तीन, तो आपने एक स्किप करके सेकरंड पे बुनना है, इस तरहाँ, फिर, एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर उसके बाद ये एक skip करके जाली में बुनना है, फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, एक skip करके second पे बुनना है, फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चैन बुनेंगे, और एक जाली में बुनेंगे, तो friends देखिए, इस तरहां से हम इस वाइं wal looking, 4 5 row और खाते हैं की यृरा फिर 4 ना एक लिए क्याँ हैं पिर तो बुनेंगे तो दिखे कैसे बुनेंगे में तेकर लबसें नवा सिपा Alrighty इसके अंदर आप ने डबल को रिशे में रखाँ पर एक क्षपमृू मैंगे छाएंगेश फिर एक चैन बुनेंगे, फिर इसी में बुनेंगे, फिर एक चैन बुनेंगे, फिर एक चैन बुनेंगे, हमने फ्रेंच इसमें पांच जालियां रखनी है, तो दीखें ये एक, ये दो, तीन, चार, चार जालियां बन गई है, फिर एक चैन बुन ली है, मैंने, चार जालिय तो 17 सिंखल को पांच चेयिंञा संट बना है ईकड़ायी झाइंगे इस एक दो तीन चार पांच प्यर एसके बाद क्या करेंगे इसके बाद हम लिए इनने हम इने prima में हैं किrete घो चानë फेल है भीत श्रेता प्रेस दो पांच सेथाए जसे 25 ंव यह दो तीन फेल छोट से Saturday American जो ना सिकंड है उसमें सिंगल इस से जॉइंट करना है इस वाले में इसके बराबर वाली इसके एंदर या पने इस तारज से बुनना है। फिर दीए एक दो तेन चैन बुनिये एक बर लीजिए और दीए हो फिर से आपने इसमें पांच जालिया बुनी है मैं ने एक बार भुना फिर एक चैन का गैब फिर डवल गुरिशे से बुनेंगे पिर एकचैन का गैब फिर डवल कुरशे से बुनेंगे इस तरह से दिखे दो तीन 4 4 जालियां इसके बाद आप ने rek Again i2第一 तरह जान डानों मज़ सीफ इस तरह वना गए प्र यह आपने पांच बन गई शोले exकन इसके लग ठीजिए यह ऑन चैयद दाए最न इसके आ पने March एक दो तीन चार यानि चोती चैन में और इस तरह से चोट असा लूब बनाना है फिर इसके बार एक दो तीन तीन चैकAR न mail चाहिए और तीन चैक बनने के बाद देखिए एक निलबी निन अचीए वंत इस यदया है धिए दाना है है फिर इसके बाद क्या करना आपने इसके बद से देशा। से बुनना है फिर देखे एक दो तीन तीन चैन बुनेंगे बर लेंगे इसके अंदर फिर से हमने पांच जा लिया बुननी है एक बन गई एक चैन डबल को रशे से एक बुना दो फिर एक चैन फिर एक चैन फिर यह चार और फिर एक दो और इसके अंदर इस तरह से बुनेंगे तो इस तरह से हमने इस रोह को करना है तो इस रो को कम्पलीट करके बता दें कि नेक्स डामें क्या करना है मैं धिखिए फर्स सेकेंड थर्ड फ़ेफ्ट्यानि हमारी फाइफ रो देखें कम्पलीट हो गए और देखें इस तरह बनी है एक दो तीन चार पाथ चैसाथ आट बने हैं और यह भी आठी एक तो ती चार पाँच है साथ आठ और अब दिखिए बिल्कुल लास्ट बनाकर अब हम इसे यहां जॉइंट कर देंगे इस थारा से हमारी यह रो भी कम्प्लीट हो गई और अब हम नेक्स्ट रो बनाएंगे जो हमारी फाइनल रो होगी हम 6 रो बनेंगे तो दीखिए यहां से बनेंगे जो हमने जाले डालें ती पांच अब हमने करना है तो दीखिए हम यह वाला कलर ले आप अपने पसंद का को या ले सकती है। incarnation एक दो राव भ३ कर करनेा।論 करनें फिर दीछान पार लेंगे सबसे मतऱ करें। जाली में स्टिश नाना है, तो दीखिये एक, ये दो ये तीन ये चार कररनों सब्सकूर हैं. और इन सब को एक साथ इस तरह से बोलना है फिर एक बल लेना है और ये देखे सेक्ड वाली जाली में एक दो तीन चार पांच सौरी चार का लेना है फ्रेंट्स देखे चार फिर इन चारों को इस तरह बोलना है फिर एक बल लेना है फिर नेक्स्ट जाली में हमने फिर से पाफिस्टी चार का बनाना है एक दो तीन और ये चार फिर इन चारों को इस तरह बोलना है फिर दीखे इसमें बनाना है एक दो तीन चार फिर इन चारों को एक साथ बोलना है एक दो तीन चार चार बना लिये हमने फिर हमने एक पांच बनाई दी जा लिया तो पांच बार ही बनाएंगे एक दो तीन चार और इन सब को एक सार इस तरह से बोल देंगे इसके बाद क्या करेंगे यहां से इस तरह से इसको राउंड बनाना है इस तरह से आपको इतना प्यार से फूल बनेगा फिर क्या करना है आपने देखे इस तरह से हमने इसको देखे राउंड कर लिया है अब देखिए हमने यहां से आपने जब आप इससे मिला लिए तो फिर आपने क्या करना है इसके बार आपने 3 चयान बोनेंगे फिर एग बं लेंगे और देखे यहां इस तरह से esh बोनेंगे और यहां इस तरह से चोट असा पी-कूड बनाएंगे फिर देखें यहां बोनेंगे इस तरह एक बार हमने डबल को रश्य से बोना फिर देखें यह दो तीन तीन बोनेंगे और फिर यहाँ चोटा सा पीकूट बनाएंगे फिर देखें इसी में दो बारा बोनेंगे इस तरह फिर यह दो तीन इसके अंदर बोनेंगे फिर देखें इसमें बोनेंगे यानि आपने हर पाफ स्टिच में दो दो बार बोना है देखें एक में दो बार एक में दो बार फिर आपने एक दो तीन तीन चैन बोनेंगे और इस तरह से बोनेंगे फिर देखें दो बारा इसी में बोनेंगे इस तरह से एक दो तीन और फिर यहां इस तरह से हैं इसमें भी दो बार बनाएंगे यहां ए दो तीन और यहां बोनेंगे फिर देखें इसी में दो बारा से बोनेंगे डबल को रश्य से फिर यह दो तीन इसके अंदर बोनेंगे यानि के फ्रेंड्स यह देखें डबल बोन रहे हैं बीच में डालते जा रह रहे हैं फिर देखे आपने अब यह जो रह गया इसमें यहां कि एपर डबल को रश्रस्त बनेंगे फिर यह दो तीन तीन चैन बनेंगे और इसके अंदर यहां से इस तरह से बनाएंगे छोटा सा कम गूरा कह लीजिए फिर इसके बार इसमें दो बारा पुनेंगे फिर यह दो तीन यहां बनेंगे तो देखिए यह दो तीन चार पाँच है साथ ताठ नौ नौ बनेंगे फिर आपने क्या करना है फिर आपने यहां बनना ही है यहां एक दो फिर आपने दो बार आई यहां बनने जोड़ा था उस पर भी आपने एक बार बनना है दो बार बनना फिर एक दो तीन और यहां और अब आप इसको इससे इस तरह जोइंट कर देंगे इस तरह से यह आपको फोल द्यारों चेहरे लिए प्रेंट्स मैंने इन फोलों की बहुत प्यारी से लेस बनाए ती जो बनाना है यहां बना यहां बनेगा यहां बनेगा यहां इस यह फूल बना लिया और बनने के बाद देखी उसका लूप कितना प्यारा है अच्छा लग रहा है ना और अगर फैंट आप वह हमारा कुरेश अब अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्स पॉर वाचिंग यह इन कीजिए जरूर के शेश, कीजिए फैंट बना इ Hundreds